तो फिर से संजीवनी में आप सभी का स्वागत है और आए अब जान लेते हैं संजीवनी टिप्स जिसमें डॉक्टर साब आपको बताने वाले हैं सफेद बालों से कैसे पाय छुटकारा पानी रोज घास में डालेंगे तो हरी रहेगी तो तेल नहीं लगाते आजकल लोग आजकल ड्राइँ रखते हैं बालों को और सोके बालों का बहुत प्रचलन है उसके कारण बाल बहुत जलदी सफेद होते हैं उसके अतिरिक्त इंटरनल गर्मी भी नहीं होनी चाहिए। बहुत जादा गरम चीजों का सेवन करना जो कि हम बार-बार आपको कहते रहते हैं पित वर्धक चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। आमले का चुरुन आप खाएं रोज एक चमच आमले का चुरुन तो बालों को पोशन भी मिलेगा और अंदर गर्मी भी आपकी कम हो जाएगी या आमले का पेस्ट बना लें खास तोर से उसको लोहे के बरतन में अगर भेगाएंगे आप रात भर तो थोड़ा कलर भी उसका का पड़ेगा इसी तरह से करी पत्ता बहुत पॉपुलर है वालों के लिए करी पत्ते का जो पेस्ट बना करके आप च्छाच घर में बनती है च्छाच में उसको घोली अच्छी तरह से और यह जो आपका मिक्षर बनता है इससे आप अच्छी तरह से जड़ों में और पूरे स्काल्प में मसाज करें. वसको थोड़ा दोर, कम सट सई कम 20-25 मिनट उसको रहने दीजिए. या करी पत्ता का पेष्ट बना करके नारियुल के तेल में पका करके उसको च्छान करके जो तेल आप का तैयार होता उसको लगाएं और पूरे बालों में उसको लगाएं और थोड़ा मसाज करें उससे भी आपको काफी रिलीफ मिलेगा लेकिन अगर आपकी जो है उम्र पहुंच गई है अब तो पहले हम 40 से पहले कहते थे अब 30 से ज़्यादा अगर उम्र आपकी है तो अब केवल आप बालों को रोकने का काम करें जो सफेद होगे हैं वो शयद काले अब नहीं होगे क्योंकि 30 साल तक की उमर में बहुत ज़्यादा हम उल्टा सीधा खा पी करके पूरा सिस्टम हमारा बिगड़ जाता है तो रोकने का प्रियास करें और अगर सही तरह से सीरियसली आप करेंगे तो हो सकता है कुछ बाल आपके वापस काले भी होने लगें ऐसा कुछ असंभव नहीं है लेकिन बहुत मेहनत उसमें करनी पड़ती है बहुत ज़्यादा आपको अपना खान पान का और सब मेंटल टेंशन का उसका सबका एक विशेश ध्यान रखना पड़ता है कि माइंड भी आपका परसंद रहे शरीर भी आपका जो है स्वस्त रह तो फिर चीजें नॉर्मल तरीके से अपनी उसी सभाव में वापस आ जाती है आशा करते हैं कि डॉक्टर साहब ने आपको जो उपाय बताये हैं उन्हें अपनाने से आप हमेशा सेहत मन रहेंगे संजीवनी प्रोग्राम के जरीए हम आपको हमेशा फिट और हेल्दी बना सकते हैं हमारी फेस्बुक आइडी है www.facebook.com स्लाश जीवा आयरुवेदा डॉक्टर साहब बहुत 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 शुक्रिया जानकारी के लिए तो इसी उमीद के साथ कि आप हमेशा खुश रहेंगे हेल्दी रहेंगे फिट रहेंगे अगले एपिसोड में आपसे फिर अभी मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार